दोस्तों नमस्कार, जनतक के एक एपिसोड में आपका फिर स्वागत है, Real Story Of Gangster। मैं शुरुआत करूंगा। आज कुछ लोगों ने मुझसे कहा था कि lorence bishnoi के बारे में बताइए। lorence bishnoi के बारे में आपको मैं बताऊंगा, संक्षेप में नहीं बता पाऊंगा, बहुत लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको एक कहानी बताऊंगा आज कि कैसे पंजाब में गैंगस्टर हैं और पंजाब में जो म्यूजिक इंडस्ट्री है वो कैसे चलती है और गैंगस्टर लोगों का म्यूजिक इंडस्ट्री से क्या ले देना, लेना देना है कि आज तक चार सिंगर के मर्डर हुए हैं बीस से पच्चीस साल में। अब ये लोग, अ, कैसे काम करते हैं वो भी बताऊंगा और कितने गैंग सक्रिय हैं ये भी बताऊंगा आपको, और ये भी बताऊंगा कि गोल्डी बराड़ और lorence bishnoi है कौन और कैसे lorence bishnoi अच्छे परिवार से आता है लेकिन गैंगस्टर बन जाता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि मेरे शो आप देखते ज़रूर हो, अच्छी तरह से देखते हो और कमेंट भी करते हो, लाइक भी बहुत करते हो, लेकिन छियानवे परसेंट जो मेरे शो को देखते हैं उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, एक, अ, निवेदन करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो आपको मेरी हर खबर का नोटिफिकेशन आएगा और आप मेरी हर खबर देख पाएंगे। तो कहानी शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं हूं पंकज बेदी। lorence bishnoi पंजाब के अबोहर में जन्म होता है। अब बिश्नोई जो लोग होते हैं वो राजस्थान से ज़्यादा हैं, लेकिन यहाँ पर आए हुए हैं और आपको मालूम है माइग्रेट हुई थी एक फैमिली। lorence bishnoi के जो फादर का नाम है वो है लविंदर सिंह, क्षमा चाहूँगा, लविंदर बिश्नोई। पंजाब पुलिस में कांस्टेबल थे और जब लॉरेंस जब पैदा हुआ तो तब वो कहते कि उनके पास कम से कम भी सात करोड़ की ज़मीन थी उस समय, और आज आप देख लीजिएगा कि कितनी ज़मीन है। तो lorence bishnoi का परिवार जो था पढ़ा लिखा था, एजुकेटेड था। एक घर में कल्चर था कि हर बच्चे को पढ़ा लिखा होना चाहिए। lorence bishnoi जब आपकी अपनी स्कूल की स्टडी वगैरह जो शिक्षा है वो प्राप्त करने के बाद परिवार बोलता है कि हायर एजुकेशन के लिए उनको चंडीगढ़ भेज दिया जाता है। चंडीगढ़ के डीएवी कॉलेज में पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर अंडर है, वहाँ पर वो अपनी स्टडी शुरू कर देते हैं। बीए पार्ट वन में वो जाते हैं और जब पढ़ते हैं कुछ समय बाद वहाँ चुनाव होते हैं, अ, सोपू के। एक, अ, राजनीतिक दल है जो स्टूडेंट सेल में काम करता है जिसका नाम है सोपू, स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पंजाब, बहुत फेमस है पंजाब में। सोपू से वो चुनाव लड़ते हैं लेकिन वो चुनाव हार जाते हैं।
अब यहाँ पर जब आते हैं तो उनसे ही जूनियर उनको उनकी सोच जैसा एक व्यक्ति मिलता है, क्योंकि परिवार अच्छा था, पुलिस वाले के बेटे थे, देखने में बहुत स्मार्ट, क्लीन शेव रहते थे पहले, अब तो दाढ़ी रखी हुई है, तो कोई भी आदमी देखेगा लगेगा एक मासूम चेहरा है, लेकिन दिमाग में कुछ और चल रहा था, उनको आगे बढ़ना था, गलत रास्ता उनको अपनाना था। तो सोपू से वो चुनाव हार जाते हैं, अराइवल गैंग एक जीत जाता है। उसके बाद आपस में लड़ाई झगड़ा होता है। तो चंडीगढ़ में पहली बार गोलियां चलती हैं, उसमें इनके ऊपर पहला केस लग जाता है। पहली बार केस लगा, तब तक ठीक ठाक था, छोटी मोटा मोटी घटनाएं होती थी। अब रोहित बराड़, जो सतिंदर बराड़ जिनका सही नाम है, वो भी इनके साथ जुड़ जाते हैं। धीरे धीरे ये अपना एक गैंग सक्रिय कर लेते हैं और स्टूडेंट जो लोग होते हैं इनको काफ़ी पसंद करते हैं। तो वहाँ से जो सोच होती है स्टूडेंट की, जो बच्चों की सोच होती है कि हथियार लेके चलना या एक गुंडागर्दी करना, उम्र छोटी होती है, जो रास्ता आपको अच्छा लगे आप उस रास्ते पर चलते हो। तो वहाँ से एक गैंग बनता है जिसका ये नाम रखते हैं जीरो जीरो सेवन। जेम्स बॉन्ड से प्रभावित होकर शायद ये एक नाम रख लेते हैं। इसी दौरान अबोहर में एक लड़की होती है जो स्कूल में इसके साथ पढ़ती हैं, या ना भी पढ़ती होगी लेकिन वो अबोहर की थी, उससे ये प्यार करते हैं। वो भी चंडीगढ़ आ जाती है पढ़ने के लिए। इनका मिलना जुलना उससे शुरू हो जाता है। मिलना जुलना शुरू होता है तो इनकी जो गर्लफ्रेंड थी उनकी मृत्यु हो जाती है एक रोड एक्सीडेंट में। उसमें दो पहलू हैं। पहला पहलू ये है कि उनकी रोड एक्सीडेंट में मृत्यु होती है और गाड़ी जल जाती है जिसमें उनकी लाश भी जल जाती है। अब दूसरा पहलू ये आता है कि कुछ लोगों ने शायद रोड एक्सीडेंट करवा दिया हो और उनकी जो लाश है वो गाड़ी को आग लगा दी हो। अब lorence bishnoi को ये बहुत धक्का लगता है। अब वो सोचता है कि चलो, जब आप किसी से प्यार करते हो तो आप या गलत रास्ता या सही रास्ता अपनाने की आपके पास दो रास्ते होते हैं, लेकिन lorence bishnoi गलत रास्ते पे चल पड़ता है कि मुझे अपनी जो गर्लफ्रेंड है, जो प्यार है, उसके कातिलों से एक बदला लेना है। तो करते करते अच्छा खासा गैंग बन जाता है, लेकिन तब तक lorence bishnoi lorence bishnoi नहीं बनता। तब तक छोटी मोटी आम घटनाएं होती रहती हैं और धीरे धीरे करके काला जठेड़ी के साथ इनको अपने गैंग में जोड़ते हैं, उनसे संबंध अच्छे होते हैं। लेकिन 2015 से लेके आज तक ये जेल में है, सात साल हो गए हैं। और सात साल के, इन्हीं सात साल के अंदर इनका जो गैंग है वो बहुत बड़ा हो गया है। कहते हैं कि 600 शूटर हैं इनके गैंग में। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, यहाँ तक ये गैंग की बाजू हैं और यहाँ तक ये गैंग सक्रिय है। अब lorence bishnoi lorence bishnoi कैसे बनता है, मैंने आपको बताया। धीरे धीरे करके वो अपनी गैंग को बढ़ाते हैं। अब जोधपुर के दो व्यापारी होते हैं, ये उनको धमकी देते हैं, या तो हमें इतने पैसे दो या तो हम आपको मार देंगे। हालांकि वो व्यापारी लोग डरते नहीं हैं, इनको बुलाते हैं जोधपुर रंगदारी देने के लिए। ये जाते हैं और वहाँ पर जोधपुर पुलिस इनको गिरफ्तार कर लेती है। अब गिरफ्तार करती है, ये भागते हैं, फिर दोबारा गिरफ्तार हो जाते हैं। तो अब इनको जब कोर्ट में लेके जाया जाता है तो कड़ी सुरक्षा के बीच में ले जाता है। इसी के बीच आपने एक वीडियो देखा होगा जिसमें ये साफ बोलते हैं कि सलमान खान को अभी तक तो मैंने कुछ किया नहीं, लेकिन अब मैं उसको मारूंगा। इसे थोड़ा पीछे चलते हैं। एक संपत मेहरा करके आदमी की मंगलोर में गिरफ्तारी होती है। अब जब गिरफ्तारी होती है संपत मेहरा की, तो उससे मालूम चलता है कि वो मुंबई जाता है। तो पूछते हैं कि आप मुंबई क्यों गए थे, तो वो फिर बताता है कि मैं सलमान खान के घर की रेकी, गैलेक्सी अपार्टमेंट की जो आसपास का एरिया उसकी रेकी करने गया था कि मुझे lorence bishnoi द्वारा मुझे ये चीज़ें करने को बोला गया था। अब एक केस और लग जाता है। अब lorence bishnoi 2018 में जब जाता है कोर्ट में तो ये बयान देता है, जिसका वीडियो वायरल है, आप देख लीजिएगा, शायद मैं इसमें भी डाल दूं, लेकिन आपको मिल जाएगा। पूरी कहानी बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो यहाँ से lorence bishnoi lorence bishnoi बन जाता है। अब इसके बाद जोधपुर जेल में रहता है। थोड़े समय बाद इनको अजमेर की एक जेल है, वहाँ पर शिफ्ट किया जाता है। वहाँ पर इनको अमरपाल राजस्थान के गैंगस्टर है वो मिलते हैं, उनसे दोस्ती हो जाती है। इसी दौरान एक ये पंजाब में एक कांग्रेस के लीडर हैं, उनकी हत्या करवाते हैं, नाम और बढ़ जाता है। धीरे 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 शूटर लोग जुड़ते हैं इनके साथ। देखिए जेल में रहते ही रहते ही ये सब कुछ चलाते हैं, मोबाइल चलता है, फेसबुक चलता है, इंस्टाग्राम चलता है, और सरकारें चाहे तो इनको बंद कर सकती है, लेकिन किस प्रकार से गैंगस्टर लोग काम करते हैं आज मैं आपको बताऊंगा। जेल के अंदर अंदर रह के ही सारे काम होते हैं और इनके एक इशारे पर इनके शूटर काम कर देते हैं। अमरपाल के साथ जब इनकी दोस्ती होती है, दोस्ती बहुत गहरी हो जाती है, तो अमरपाल के जो दो दुश्मन होते हैं ये उनको भी मरवा देते हैं। इससे अमरपाल बहुत खुश होता है और अमरपाल एक बयान देता है कि जो lorence bishnoi का दुश्मन वो मेरा दुश्मन, जो lorence bishnoi का दोस्त वो मेरा दोस्त। अब ये गैंग बढ़ता रहता है। हालांकि दो इनकी लो अमरपाल की एक एनकाउंटर में मृत्यु हो जाती है।
उसके बाद इनके ऊपर केस पड़ते रहते हैं, ताबे आते रहते हैं। अब पिछले दिनों ये दिल्ली में थे, तिहाड़ जेल में। 36 केस है इनके ऊपर और कोई भी ऐसा केस नहीं है। अब जो केस हुआ वो सैंतीसवां होगा जो sidhumoosewala का हुआ। कोई भी ऐसा केस नहीं है जो इन्होंने, कोई भी ऐसा जुर्म नहीं है जो इन्होंने ना किया हो। हत्या, फिरौती, हाईवे रोबरी, एक्सटॉर्शन, किडनैपिंग, कोई भी ऐसा केस नहीं है जो इनके ऊपर ना लगा हो। अब थोड़ा गोल्डी बराड़ के बारे में आते हैं। गोल्डी बराड़ से इनकी दोस्ती होती है और वो जो सही नाम है वो है सतिंदर बराड़। वो भी डीएवी कॉलेज में पढ़ते हैं, इनके साथ जुड़ जाते हैं, काफ़ी हत्या करते हैं। फरीदकोट की एक अदालत उनको नॉन अवेलेबल एक वारंट जारी करती है, लेकिन उससे पहले ये कनाडा भाग जाते हैं और वहाँ पर रहकर आज अपना गैंग चला रहे हैं। है वो इनके साथ ही, इनके साथ में ही रहते हैं। अब sidhumoosewala पर आते हैं। वो तो गोल्डी बराड़ खुद ही बोल रहे हैं फेसबुक पे ऊपर कि मैंने ये सब किया। अब संक्षेप में जाने का बता आपको बताऊंगा नहीं क्योंकि बहुत सारी खबरें आ चुकी हैं, वो सारी कहानी मालूम ही आपको। अब चार जो सिंगर हैं पंजाबी इंडस्ट्री में, म्यूजिक इंडस्ट्री में, इनका आज तक मर्डर हुआ है। पहला नाम 88 में चमकीला, जिनको काफ़ी लोग पसंद करते थे चमकीला के गाने। वो किसी फंक्शन में जाने की जाते होते हैं, उनकी वाइफ के साथ, वो गर्भवती होती है, उनको मार दिया जाता है। अवतार सिंह संधू दूसरे सिंगर, इनकी भी हत्या की जाती है। दिलशान अख्तर, इनकी भी हत्या की जाती है। अभी हाल ही में sidhumoosewala की घटना को आप सब जानते ही हो। परमीश वर्मा, इनको गोली मार दी जाती है और ये एसपी को फ़ोन करते हैं और बोलते हैं कि मुझे गोली लगी है, किसने मुझे मारने की कोशिश करी है। और एसपी साहब बोलते हैं कि आप गाड़ी चलाते किसी भी तरह आ जाइए, गाड़ी रोकिएगा मत कहीं पर भी। 18 किलोमीटर तक ये गाड़ी चलाते हैं और बच जाते हैं। गिप्पी गिरेवाल, आज की तारीख में उनको भी धमकी मिली है, सुरक्षा के घेरे में है, लेकिन धमकी के मिनी तो जी रहे हैं। मलकीत औलख, इनको भी किसी गैंग ने गम, गल, धमकी दी है और बोला है कि मलकीत औलख के बारे में ये बोला है कि मलकीत औलख जो बाकी सिंगर हैं उनकी इंफॉर्मेशन दूसरे गैंग को देते हैं, इसलिए हम इनको मारना चाहते हैं। sidhumoosewala के नाम इसमें है कि कहीं ना कहीं मलकीत औलख का भी इसमें हाथ है। ये वो गैंग बोल रहा है जिन्होंने इनको धमकी दी है। अब आ जाते हैं पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री पर। अब पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री जो है, पूरे देश की जो म्यूजिक इंडस्ट्री है वो 1300 करोड़ रुपए की है। अब 1300 करोड़ रुपए में 200 करोड़ रुपया पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री का है।
बात यहीं तक नहीं है कि आप बोलेंगे 1300 करोड़ में सिर्फ 200 करोड़, तो इतनी तो अमीर है नहीं पंजाबी म्यूजिक इंडस्ट्री। लेकिन आपको कुछ और संक्षेप में बताता हूँ। अब जितनी भी कंपनियां हैं पंजाबी सॉन्ग या कोई भी म्यूजिक कंपनी है, वो हिंदी हो, तमिल हो, कोई भी सॉन्ग हो, वो लेती है, राइट लेती है, उसको यूट्यूब चैनल या कहीं और पर भेजती है, तो कहती है कि 60% जो रेवेन्यू है हमें इनसे पंजाबी म्यूजिक से आता है। 500 करोड़ रुपया जो 1300 करोड़ में है, जो पंजाबी सिंगर है बहुत सारे इवेंट करते हैं। छोटे से छोटा सिंगर 75 से 100 इवेंट करता है साल में और कम से कम पचास हज़ार से 1 लाख रुपए लेता है एक सिंगर। तो आप देखिए पैसा कितना है। अब 200 करोड़ रुपया ये हो गया, 1300 करोड़ में 500 करोड़ ये हो गया, 1300 करोड़ में अगर 7 करोड़ निकाल दिया जाए, 6 करोड़ रुपये, आधे से ज़्यादा पैसा आता है। और जो कंपनी राइट लेती है म्यूजिक का, उसमें से 60% जो रेवेन्यू है वो भी पंजाबी म्यूजिक से आता है। तो आप देख लीजिए कितनी बड़ी इंडस्ट्री है ये और कितना पैसा है इसमें। 2019 में एक डाटा है, उसमें बोला गया था कि 4000 बैंड है यहाँ पर पंजाब में, म्यूजिक बैंड है, और हर दिन 15 से 20 गाने नए निकलते हैं और ये तादाद बढ़ती जाती है हर साल 10% के हिसाब से। दो, ये डाटा 2019 का है। अब आप 2022 में आप खुद कैलकुलेट लगा लीजिए आज की तारीख में कितना होगा। अब पंजाब में 70 गैंग हैं जो सक्रिय हैं, 500 शूटर हैं 70 गैंग के अंदर। अब आप बोलोगे आपने बोला था कि lorence bishnoi के 600 शूटर है, लेकिन 600 जो है वो पूरे इंडिया में है, जो पंजाब में है वो कम होंगे। अब पंजाब में 70 गैंग है, 500 शूटर हैं। इन 500 में से 300 अंदर हैं, जेलों के अंदर सजा काट रहे हैं या मर गए हैं, 200 बाहर हैं। अब आप देखिए कि कितनी खतरनाक कहानी है कि 300 अंदर हैं, जेलों के अंदर हैं, और वो जेलों के अंदर से ही पूरा सक्रिय होकर अपने गैंग चलाते हैं। जो गैंग के लोग मर भी गए हैं वो भी अपना गैंग चला रहे हैं, उनका भी गैंग चल रहा है। किस प्रकार से वो किसी को भी गोली मार देते हैं, किसी को भी धमकी दे देते हैं, लेकिन जेलों के अंदर इनके पास मोबाइल और तमाम तरह की सहूलतें आती हैं, लेकिन इस पर कोई अब तक कार्रवाई नहीं हुई। किसी भी सरकार ने ये नहीं पूछा कि ये जेल के अंदर क्यों आते हैं, क्योंकि वहाँ पर गलती अपनी होती है।
अब सरकार की इसमें कितनी गलती है ये आप समझदार हैं कि जेल के अंदर से कैसे ये चीज़ें हो सकती हैं। 500 में से 300 अंदर, और वो 300 लोग 200 लोग को इशारा करते हैं और वो कुछ भी करने के लिए राज़ी हो जाते हैं और सब होता है। अब मैं आपको बताऊंगा ये 70 में से जो 8 गैंग हैं जिन्होंने पंजाब की कानून व्यवस्था पे पूरा नाक में दम किया हुआ है, वो 8 गैंग के बारे में आपको मैं बताऊंगा आज, जो टॉप 8 हैं। सबसे पहला lorence bishnoi और बराड़, गोल्डी बराड़, ये दोनों तो आपको मालूम ही एक साथ ही हैं। इनकी कहानी मैं आपको बता ही चुका हूँ इसमें थोड़ी बहुत ही। दूसरा गैंग जग्गू भगवानपुरिया अमृतसर में है, जो अमृतसर के आसपास का एरिया है वहाँ पर बहुत फेमस है और तर हर तरह के वो काम करते हैं गैर कानूनी। हालांकि 2015 से ये जेल में हैं और विद इनको जो सुखा काहलवां गैंग था बोलते हैं, उनके साथ भी इनके अच्छे संबंध हैं और उनके साथ ही हैं। तीसरे नंबर पर आता है गोंडर ब्रदर। विकी गोंडर को आप जानते ही होंगे, नहीं जानते थोड़ा आपको मैं बाद में बता दूंगा, आप जान जाएंगे गोंडर ब्रदर कौन है। इनका गैंग भी संग आज चल रहा है पंजाब में। ये वही गैंग है जिन्होंने मलकीत औलख को भी धमकी दी और क्या बोला क्या नहीं बोला मैं, मैंने आपको बता ही दिया। देवेंद्र बम्बिया, बाम्बिया गैंग जिसको बोलते हैं, हालांकि 2016 में इनकी मृत्यु हो चुकी है, लेकिन गैंग आज भी चल रहा है, अच्छे तरह से सक्रिय है, सारे वो कानून की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। ये वही बम्बिया गैंग है जिसके कारण lorence bishnoi और sidhumoosewala की दुश्मनी बढ़ी। इन्होंने एक गाना गाया था बम्बिया वाला, इसके कारण भी थोड़ा lorence bishnoi इनसे नाराज़ थे। पांचवा जो गैंग है वो है सुक्खा काहलवां। सुक्खा काहलवां के बारे में आप सब जानते ही हैं। इनको ये पुलिस कस्टडी में थे, एक तारीख भुगतने आए थे। तारीख जब वापस जा रहे थे नाभा जेल की तरफ, तो इनको जो गोंडर ब्रदर है, गोंडर गैंग है, हालांकि ये पहले एक दोस्त थे किसी ज़माने में गोंडर, विक्की गोंडर और सुक्खा काहलवां, इनको गोलियां मार दी जाती है। और कहते हैं कि पुलिस के बीच में ही, पुलिस के सामने इनको गोलियां मार दी जाती है और इनकी आस लाश के आसपास नाच के वो लोग फरार हो जाते हैं। पुलिस बिल्कुल पीछे रहती है। अब आप देखिए कि पुलिस की कस्टडी में इतने बड़े एक गैंगस्टर का मर्डर कर दिया जाता है और उसकी लाश के सामने नाच भी लिया जाता है, सब कुछ कर लिया जाता है, लेकिन पुलिस तमाशबीन की तरह खड़ी रहती है और कुछ कार्रवाई नहीं कर पाती। आज तक वो गैंग सक्रिय हैं, चल रहे हैं।
गुरबख्श सिंह सेवे वाला गैंग पंजाब, हरियाणा, राजस्थान में अच्छी तरह चल रहा है। इनकी भी मौत हो गई थी। तो इसके बाद इनके जो भाई हैं रंजीत सिंह सेवेवाला, वो इस गैंग को चला रहे हैं। हालांकि वो जेल में हैं 2017 से, लेकिन गैंग अभी भी चल रहा है। शेरा हुब्बे वाला गैंग, दो लोगों का मिलके ये गैंग है, इन दोनों की डेथ हो गई है, लेकिन इसके बाद नंबर तीन, नंबर चार, नंबर चौथे वाले इस गैंग को अच्छी तरह चला रहे हैं और हर वो काम करते हैं जो गैर कानूनी होता है, लेकिन वो होते जा रहा है। सुप्रीत सिंह आठवां जो गैंग है, सुप्रीत सिंह हैरी छेटे वाला, ये वही गैंग है। आ, आपको मालूम है जो नाभा जेल में आ, जो ऊपर एक वेब सीरीज़ भी बनी थी, पिक्चर भी बनी थी, अमेज़ोन पे या हॉटस्टार पे है, वो आप देख लीजिएगा, इसमें पूरी आपको कहानी मिल जाएगी इस गैंग की। तो ये वो आठ गैंग हैं जिन्होंने पंजाब की लॉ एंड ऑर्डर पर पूरी तरह से नाक में दम किया हुआ है। अब ये बनते कैसे हैं गैंग और इतने सक्रिय कैसे हो जाते हैं, क्या कारण है कि इतने सारे गैंग हैं, एक्टिव हैं, जेलों में हैं, फिर भी काम कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? तो आपको मैं थोड़ा संक्षेप में और थोड़ा बताता हूँ। अब पंजाब की जो पॉपुलेशन है वो है लगभग दो करोड़ अस्सी लाख, तीन करोड़ भी नहीं है, पूरे देश की 140 करोड़, दो परसेंट पॉपुलेशन है पंजाब की पूरे देश की अगर आप लगाया जाए। इसमें से जो हथियार है पूरे देश में वो लाइसेंस वाले जो डेटा है वो है 40 लाख के करीब। उसमें से जो 10 परसेंट हथियार है वो पंजाब में है, लगभग 4 लाख हथियार रखने का शौक़ है हर किसी को। ये तो लाइसेंस वाले हैं, गैर कानूनी कितने होंगे अब आप देख लीजिए। यूपी बिहार तो वैसे ही बदनाम है जनाब। हथियारों का अगर देखना हो तो कहाँ सबसे ज़्यादा हथियार है आज की तारीख में, वो पंजाब में है। अब जो गैंगस्टर लोग हैं वो तो लाइसेंस वाले हथियार तो यूज़ करते नहीं होंगे, उससे तो वो वारदात करते नहीं होंगे। आपको ही मालूम है वो कौन सा हथियार रखते हैं और कहाँ से हथियार लाते हैं। दूसरा जो मुद्दा है, पिछले दिनों से बहुत फेमस हुआ था कि यहाँ पर नशा लेने वाले बहुत लोग हैं, आसपास की जो बॉर्डर्स हैं वहाँ से नशा यहाँ पर आता है और लोग खुशी होकर लेते हैं। महंगा नशा है, लोग करते हैं। नौ लाख लोग हैं जो ड्रग एडिक्ट है पंजाब में, उसमें से साढ़े तीन लाख लोग हैं जो युवा हैं जो नशे में पूरी तरह से नशा करते हैं, नशे के बिना रह नहीं सकते। जब उनको नशे की ज़रूरत पड़ती है तो इन गैंगस्टर लोगों के जो गैंग है इनके ऊपर इनकी नज़र रहती है कि कैसे भी करके इनको अपने गैंग में शामिल किया जाए और इनसे वो जुर्म करवाए जाए जो जुर्म हम जेल में बैठ के नहीं कर सकते, और इनको वो शामिल करवाते हैं। तो ये थी पूरी कहानी। पूरी नहीं मैं बोलूँगा, जितना मैं जानता था मैंने आपको बता दिया उतना। पंजाब में गैंगस्टर, पंजाब की म्यूजिक इंडस्ट्री और किस पर, किस प्रकार से पंजाब में जो गैंग है वो जेलों के अंदर से चल रहे हैं। जी जो 500 और 300 वाली मैंने आपको जो वो बताया कि ये लोग 300 लोग अंदर हैं और 500 और सॉरी 200 बाहर हैं, ये पंजाब के डीजीपी की एक स्टेटमेंट है, रिकॉर्ड पर है। अब आप खुद सोचिए कि 300 लोग अंदर हैं, जेलों में है, कोई तिहाड़ में है, कोई कहीं है। अब सरकार किसी की भी हो, जेलों के अंदर से कैसे जुर्म हो जाता है और जेलों के अंदर से इनको कैसे हर सहूलत मुहैया हो जाती है, हर तमाम के ऐशो आराम इनको मिलते हैं। हर समय बाद इनके वीडियो आते हैं, कोई शराब पीते वीडियो बनाता है, कोई रिवाल्वर के साथ वीडियो बनाता है। सरकार चाहे तो इनको 10 मिनट में ख़त्म कर सकती है, लेकिन वो ख़त्म करे ही क्यों? क्योंकि सरकारों को इनकी ज़रूरत है और इनको सरकारों की। इसी तरीके से काम चलता रहता है और आगे ये सब हो रहा है। ये थी मेरी एक छोटी सी पेशकश। जितना मैं इसमें कामयाब हुआ, मैं नहीं जानता कि इसमें मैं कितना कामयाब हुआ, लेकिन जितनी मैंने इन्वेस्टिगेशन करी थी वो मैंने आपको बता दिया। आगे भी आप देखते रहिए मेरे चैनल को। मैंने पहले ही आपको बताया कि आप लोग 94% लोग जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो आ, मेरे इस खबर को देखते हैं। एक निवेदन करूंगा कि आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। ऐसी खबरें आपको और ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। नमस्कार।